So hi everyone, welcome back to another very important video session from your favorite biology channel called Ozone Classes. My name is Dr. Vipin Kumar Sharma और आज हम स्टार्ट करने वाले हैं एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर को from examinations point of view, that is human reproduction. ये चैप्टर काफी आसान है, काफी इंटरेस्टिंग है एंड इसके साथ एक और चैप्टर आपका बंडल करके अगर आप देखें तो इनसे तीन चार पांच क्वेश्चंस आपको हर साल देखने को मिलते हैं। मैक्सिमम पांच छह क्वेश्चंस गए हुए हैं रिप्रोडक्शन और रिप्रोडक्टिव हेल्थ से, और मिनिमम दो से तीन क्वेश्चन तो आप लोग एक्सपेक्ट कर ही सकते हो बहुत आराम से। सो, यहां पर आपका आठ से बारह नंबर का काम होगा इन कमिंग फोर फाइव डेज, जहां पर हम टॉपिक वाइज फैशन में सारे के सारे कंसेप्ट्स को समझेंगे। सो प्लीज मेक श्योर कि आप साथ-साथ हर एक चीज के नोट्स बनाते रहें और डायग्राम ओरिएंटेड चैप्टर है, कोशिश हम करेंगे कि सारे डायग्राम्स हाथ से बनाएं जिससे कि आप लोग मेरे साथ-साथ ड्रॉ करते हुए चलें एंड अल्टीमेटली आपको सारी चीजें समझ में आ सके। So without any further ado, let's start this lecture and let's understand the male reproductive system of human beings in this specific video. But firstly, let's understand what is human reproduction and what are the basic aspects of human reproduction. हमें पता है कि ह्यूमंस आपके सेक्सुअली रिप्रोड्यूस करते हैं, असेक्सुअली रिप्रोड्यूस करने का कोई सवाल ही पैदा नहीं होता। हम लोग बहुत हायर लेवल के ऑर्गेनिजम्स हैं और हमें बहुत सारी वेरिएशंस की जरूरत है टू गेन द अडेप्टेबिलिटी। अगर एनवायरनमेंट में कोई भी फ्लक्चुएशन आती है, कोई भी चेंज आता है, तो हमारा सर्वाइवल बहुत इंपॉर्टेंट है और वो सर्वाइवल तब होगा जब हम अपने अंदर चेंजेस लाते हुए चले जाएंगे। वो तब होगा जब हम सेक्सुअली रिप्रोड्यूस करेंगे। ऐसा नहीं है कि मैंने अपनी उंगली काट करके जमीन में उगाई और एक नया Vipin Sharma तैयार हो गया। That is literally not possible, that is even not possible anyhow. लेकिन हम सेक्सुअली रिप्रोड्यूस करते हैं और, और सारे होमोसेपियंस को भी अराइज करते हैं जिनमें अच्छी खासी वेरिएशंस होती हैं, तो हमारे सर्वाइवल के चांसेस बहुत ही बढ़ जाते हैं। And we are viviparous. Viviparous in the sense हम लोग अंडे नहीं देते, ह्यूमन बींग्स अंडे नहीं देते। We use to give birth to young ones, है ना। यंग वंस जो हैं इनकी डिलीवरी हो जाती है डायरेक्टली, ये अंडे को तोड़ करके हैच करके बाहर नहीं आते। क्या क्या इवेंट्स हैं जो आपको रिप्रोडक्शन के अंदर पढ़ने होते हैं, खासकर ह्यूमन रिप्रोडक्शन के अंदर? सबसे पहले गैमीट का बनना, ये चीज हम लोग फ्लावरिंग प्लांट्स के अंदर भी देख चुके थे। सबसे पहले गैमीट बनेंगे, है ना, तो सबसे पहले क्या होगा, formation of gamete, formation of gametes. अगर आप गैमीट्स के नाम देखोगे तो मेल के अंदर जो गैमीट्स होते हैं इन्हें क्या कहा जाता है, मेल के अंदर जो गैमीट्स होते हैं इन्हें कहा जाता है स्पर्म्स। और ह्यूमन फीमेल के अंदर जो गैमीट्स होते हैं इन्हें क्या कहा जाता है, इन्हें कहा जाता है आपका ओवा या आपका ओवम।
एक बार ये दोनों के दोनों गैमेट अगर तैयार हो गए तो आपको पता है अच्छे तरीके से कि मेल गैमेट को फीमेल की बॉडी के अंदर हमें पहुंचाना पड़ेगा। It is called as insemination. Semination में एक वर्ड आता है कॉल्ड सीमन, है ना। मेल जो चीजें रिलीज करता है फीमेल के जेनाइटल ट्रैक्ट में, that whole thing is called as semen, जिसमें स्पर्म्स भी होते हैं और कुछ प्लाज्मा कंटेंट भी होता है जिसे हम सेमिनल प्लाज्मा कहते हैं। इनसेमिनेशन मतलब अंदर इंसर्ट करना, किसको? सीमन को। यानी यहां पर क्या किया, एक मेल ने आपका सीमन इंट्रोड्यूस कर दिया in the female's body, semen introduce into female tract. अब फीमेल के ट्रैक्ट के अंदर स्पर्म्स जा चुके हैं और फीमेल का जो गैमेट है वो तो फीमेल की बॉडी में है ही, तो क्या हो जाएगी? फर्टिलाइजेशन हो जाएगी, यानी फ्यूजन हो जाएगा आपका मेल और फीमेल गैमेट का, fusion of male and female gamete will occur. Fusion हो जाएगा आपका मेल और फीमेल गैमेट का। उसके बाद क्या हो जाएगा? फ्यूजन के बाद आपका जाइगोट बनेगा और जाइगोट आपका एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट स्टार्ट कर देगा और ब्लास्टोसिस्ट तैयार हो जाएगा। वो ब्लास्टोसिस्ट इंप्लांट हो जाएगा, यानी चिपक जाएगा जाके यूट्रस की वॉल से, यानी मां के गर्भ में, जहां पर बच्चे की डेवलपमेंट होती है। तो उस गर्भ से अटैच होना भी बहुत ज्यादा जरूरी है। सो इंप्लांटेशन क्या है आपका? The attachment of blastocyst to uterine layer, to uterine layer या टू यूटेरस। ये यूटेरस में जाकर के चिपक जाएगा आपका ब्लास्टोसिस्ट। उसके बाद आपकी जेस्टेशन होगी, या इसे गेस्टेशन बोल सकते हैं। ये क्या होता है आपका एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट, यानी यहां पर क्या है आपका डेवलपमेंट होगा of the baby, development inside uterus. Uterus के अंदर आपके 9 महीने जो डेवलपमेंट होती है वो टेक प्लेस करेगी। एंड उसके बाद पार्चुरेशन होगा, जिसे आप कहेंगे delivery of the baby, delivery of the baby. तो आपका गेस्टेशन पीरियड जो है ह्यूमंस के अंदर वो लगभग 9 महीने का होता है। 9 महीने बाद आपका पार्चुरेशन होगा, यानी बेबी की डिलीवरी जो है हो जाएगी। ये चीजें आपको देखनी होती हैं। तो ये सारे के सारे इवेंट्स आपके ह्यूमन रिप्रोडक्शन के अंदर होते हैं। मेल और फीमेल में काफी सारी ऐसी चीजें हैं जो कि डिफरेंट है, राइट। फॉर एग्जाम्पल फीमेल्स जो है एक पर्टिकुलर एज तक ही गैमीट प्रोड्यूस करती हैं। 45 से 50 साल की जब एक फीमेल हो जाएगी उसमें ओवम डेवलपमेंट होना बंद हो जाएंगे, जिसे हम मीनोपॉज बोलते हैं, यानी अब मेंस्ट्रुअल साइकिल पॉज हो जाएंगी और ओवम और एग्स नहीं बनेंगे। लेकिन मेल के अंदर देखा गया है 70, 75, 80 साल के जो मेल्स हैं वो भी स्पर्म्स प्रोड्यूस कर सकते हैं। So there are some remarkable differences जिनके बारे में हम चर्चा करेंगे। एंड इनफैक्ट जो गैमेटोजेनेसिस है उसमें भी काफी सारे इंपॉर्टेंट डिफरेंसेस हैं जो कि हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे, which makes the chapter very very interesting. लेकिन पहला जो टॉपिक है वो है Male Reproductive System.
कि आपका Male Reproductive System क्या-क्या कंटेन करता है एंड जो जो ऑर्गन्स यहां पर हैं, जो जो पार्ट्स यहां पर हैं, उनका काम क्या है। सो, मेल और फीमेल दोनों ही रिप्रोडक्टिव जो सिस्टम्स हैं या स्ट्रक्चर्स हैं वो पेल्विक रीजन या पेल्विस रीजन में पाए जाते हैं, यानी लोअर एब्डोमिनल रीजन में पाए जाते हैं, राइट। और यहां मेल के अंदर क्या-क्या पाया जाता है? अ पेयर ऑफ testis, यानी दो टेस्टिस आपको देखने को मिलेंगे। और ये जो टेस्टिस है इन्हें क्या बोला जाता है? आपका primary sex organ in case of males, primary sex organ of males. Primary sex organs क्या होते हैं अब इस बारे में थोड़ा सा जानिए। प्राइमरी सेक्स ऑर्गन मतलब वो सेक्स ऑर्गन जहां गैमीट्स बनते हैं। So first important thing is here gametes, that is sperms, okay, that is sperms are formed. Spelling गलत हो गई यार, एक बार इसको मिटा लेते हैं। सो, यहां पर एक तो गैमीट बनेगा which is called as sperm. So here gametes are formed, point one. Second important point, यहां पर आपके मेल सेक्स हार्मोन भी तैयार होते हैं। मेल सेक्स हार्मोन जिनको हम लोग क्या बोलते हैं, androgens बोलते हैं, androgens बोलते हैं, ये भी यहां पर बनेंगे। सो ये दोनों काम जहां पर होते हैं वो यूजुअली प्राइमरी सेक्स ऑर्गन कहलाता है। तो मेल के अंदर जो प्राइमरी सेक्स ऑर्गन है वो टेस्टिस हो गई और ये दो पाई जाएंगी, यानी पेयर ऑफ testis आपको देखने को मिलेगा। इसके अलावा एक्सेसरी डक्ट्स, अब स्पर्म बन तो आपका टेस्टिस में रहा है पर वो आपके ह्यूमन के पीनस के थ्रू, यूरेथ्रल मिएटस के थ्रू बाहर भी तो निकलेगा ना, तो कौन-कौन सी नलिकियों से होकर, कौन-कौन से पाइप्स से होकर वो आखिर अपने टर्मिनल एंड तक पहुंचेगा जहां से वो इजैक्यूलेट होगा। उन पाइप्स के नाम हमें यहां पर याद रखने हैं, इन्हें हम डक्ट्स कहते हैं। ये पाइप कौन-कौन से हो जाएंगे या ये डक्ट्स कौन-कौन से हो जाएंगे? आपकी रेटे टेस्टिस, टेस्टिस अलग है, रेटे टेस्टिस अलग है, वासा इफरेंशिया, एपिडिडाइमिस, वास डेफरेंस। ये आपकी चार इंपॉर्टेंट डक्ट्स हैं जिनके बारे में हमें पढ़ना है। इसके अलावा कुछ ग्लैंड्स होते हैं, है ना, जो कि आपका सेमिनल प्लाज्मा वगैरह तैयार करेंगे। तो ग्लैंड्स जो है इसमें कौन-कौन से ग्लैंड्स आ जाएंगे आपके? Seminal vesicle, seminal vesicle, prostate gland and आपका बल्बो यूरेथ्रल ग्लैंड, जिन्हें काउपर्स ग्लैंड भी बोला जाता है, बल्बो यूरेथ्रल ग्लैंड। अब यहां पर बल्बो यूरेथ्रल ग्लैंड जो है ये लुब्रिकेशन ऑफ पीनस का काम करता है, ये लुब्रिकेशन का काम करता है, और इसके अलावा ये तीनों मिलकर के सेमिनल वेसाइकल, प्रोस्टेट ग्लैंड और बल्बोयूरेथ्रल ग्लैंड मिलकर के क्या बनाते हैं आपका सेमिनल प्लाज्मा बनाने का काम करते हैं, जिसमें अलग-अलग चीजें पाई जाती हैं। आपका कैल्शियम पाया जाता है, आपके कुछ एंजाइम्स पाए जाते हैं, आपका फ्रक्टोज पाया जाता है। स्पर्म के लिए एनर्जी सोर्स क्या है? फ्रक्टोज है। यूजुअली किसी भी बॉडी को के काम को करने के लिए ना glucose as a energy source utilise होता है, बट स्पर्म जो है उसके लिए फ्रक्टोज एक एनर्जी सोर्स माना जाता है। एज वेल एज सबसे एंड में अगर आप देखेंगे तो एक्सटर्नल जेनिटेलिया जो आपको बाहर ऑर्गन दिखाई देगा इसका नाम क्या है? पीनस, जिसे हम लिखते ऐसे हैं कि इसे पेनिस पढ़ा जाए बट इट्स कॉल्ड पीनस। इसकी प्रोनाउंसिएशन क्या है आपकी? पीनस। इसे हमेशा याद रखना। ऑलराइट, अब बात करते हैं एक एक स्ट्रक्चर की इन डिटेल, है ना। तो टेस्टिस का अगर आप स्ट्रक्चर देखें मेरे दोस्त, तो टेस्टिस जो है इसकी सबसे खास बात क्या है कि टेस्टिस जो है ये आपकी एक पाउच में पाई जाती है और ये पाउच मेल की बॉडी के बाहर लटके हुए होते हैं और ये पाउच जो है इन्हें स्क्रोटम कहा जाता है। बाहर क्यों लटके हुए होते हैं? बिकॉज ये नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर से थोड़ा सा कम टेम्परेचर प्रोवाइड करते हैं, दो से ढाई डिग्री सेल्सियस कम टेम्परेचर प्रोवाइड करते हैं for the formation of spermatogenesis. अगर कम तापमान नहीं मिलेगा टेस्टिस को तो वो स्पर्म प्रोड्यूस नहीं कर पाएंगी, and that's why it becomes very important for the testis to descend in the scrotum, है ना। तो ये जो टेस्टिस है ये क्या हो जाती है? ये आपकी डिसेंड हो जाती है in the scrotum. They are found in pouch called scrotum, है ना। स्क्रोटम जो है एक स्किन का पाउच है जिस पर हेयरी ग्रोथ भी आपको देखने को मिल सकती है, है ना। इसमें आपका टेस्टिस डिसेंड होता है और ये जो टेस्टिस है ये इसीलिए डिसेंड होते हैं जिससे कि आपका तापमान जो है वो दो से ढाई degree Celsius normal body temperature के कंपैरिजन में कम हो जाए, which is important and vital for spermatogenesis process, for spermatogenesis process, जिससे कि स्पर्म प्रोडक्शन बहुत बेहतर तरीके से हो पाए। अब यहां पर जो आपकी टेस्टिस है, राइट, ये टेस्टिस के बगल में आपके डेंस टिश्यू की कवरिंग लगी रहती है, यानी जो टेस्टिस है ये कंप्लीटली डेंस टिश्यू से कवर्ड होता है, पर हम एक साइड में बना देते हैं जस्ट फॉर रेफरेंस, है ना। तो इसको आप चाहें तो थोड़ा बहुत मार्क भी कर सकते हो that it is dense tissue covering on the testis, और इसके ऊपर आपका स्किन का कवर रहेगा जिसको हम क्या बोलते हैं, जिसको हम स्क्रोटम बोलते हैं। दोनों टेस्टिस पर वो स्क्रोटम नाम का कवर आपका पाया जाएगा।
है ना। तो यहां पर हम लोग क्या बना देते हैं, इसके ऊपर एक स्किनी पाउच बना देते हैं, which would be called as scrotum, which would be called as scrotum. तो यहां पर अभी तक जो चीजें हुई इनको हम लोग मार्क कर देते हैं। ये क्या है आपका दोस्त, टेस्टिस है। ये क्या हो जाएगा आपका, टेस्टिस हो जाएगा। सिंगुलर है, एक है तो हम टेस्टिस लिखेंगे, T E S T I S। अगर दो होते तो हम T E S T E S लिखते, वो प्लूरल हो जाता। यहां पर ये क्या है आपका, dense tissue layer, dense tissue layer यहां पर प्रेजेंट है। ये क्या है आपका, स्किन का पाउच है, जिसे हम क्या कहते हैं, स्क्रोटम कहते हैं। अब ये जो टेस्टिस है इसके अंदर आपके लगभग 250 के आसपास कंपार्टमेंट्स पाए जाते हैं। जैसे ये आपका ऊपर वाला एक कंपार्टमेंट हो गया, ये नीचे वाला आपका दूसरा कंपार्टमेंट हो गया, ये इससे नीचे वाला तीसरा कंपार्टमेंट हो गया। ये तो मैं आपका बड़ा बड़ा करके बना रहा हूं, इससे छोटे छोटे कंपार्टमेंट आप मल्टीपल बना सकते हो। तो ये एक जो आपका कंपार्टमेंट आपको देखने को मिला टेस्टिस के अंदर, इसे क्या बोला जाता है, टेस्टिकुलर लोब्यूल, टेस्टिकुलर लोब्यूल। और एक टेस्टिस के अंदर लगभग 250 के आसपास ये टेस्टिकुलर लोब्यूल्स पाए जाते हैं। और टेस्टिकुलर लोब्यूल के अंदर भी अगर आप देखो तो आपको क्या देखने को मिलेंगे, दो या तीन, या एक होता है यूजुअली, पर दो या तीन भी हो सकते हैं आपके सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल। तो वन टू थ्री हम यहां पर लिख सकते हैं कि आपके कॉइल्ड क्या मिलेंगे, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल आपको देखने को मिलेंगे टेस्टिकुलर लोब्यूल के अंदर सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल। तो यहां पर हम दो बना लेते हैं, है ना, it would be easy to understand. तो बड़े बड़े दो हम क्या बना लेते हैं, हाईली कॉइल्ड सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल बना लेते हैं, राइट। तो ये क्या है, एक या दो या तीन आपके क्या हो सकते हैं, highly coiled seminiferous tubule, highly coiled seminiferous tubule in a testicular lobule. तो पहले टेस्टिस के अंदर 250 तो टेस्टिकुलर लोब्यूल थे और हर छोटे लोब्यूल के अंदर एक या दो या तीन आपके सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल मिलेंगे। अब इस सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल के अंदर कुछ सेल्स पाए जाते हैं। ये सेल्स आपके क्या बनाएंगे, ये सेल्स आपके स्पर्म्स बनाएंगे। तो इन सेल्स को क्या बोला जाता है, मेल जर्म सेल या फिर आपका स्पर्मेटोगोनिया, जो कि आपका क्या बनाएंगे, स्पर्म्स बनाएंगे। It is called as male germ cells, it is called as male germ cell, जिनको क्या बोला जाता है, स्पर्मेटोगोनिया बोला जाता है, मेल जर्म सेल। अब जर्म सेल है तो कैसा होगा, डिप्लॉइड होगा, जिसे क्या बोला गया, स्पर्मेटोगोनिया।
बोला गया, स्पर्मेटोगोनिया बोला गया। ऑलराइट, और इसके बगल में अगर आप देखोगे तो ये जो स्पर्मेटोगोनिया है इनके साथ साथ कौन पाया जाता है? अंदर ही सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल के अंदर ही कौन पाया जाता है? सर्टोली सेल्स, जिन्हें नर्स सेल भी कहा जाता है, जो जब स्पर्मेटोगोनिया स्पर्म बनाएगा तो उसको नरिश करने का काम करती हैं, तो इन्हें क्या बोला जाता है? सर्टोली सेल, है ना, सर्टोली सेल्स। और नर्स सेल जो नरिशमेंट का काम करती हैं, नरिशमेंट प्रोवाइड करती हैं डेवलपिंग स्पर्म्स को। तो ये तो हो गई सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल के अंदर की बात। अगर आप बाहर का स्ट्रक्चर देखोगे मेरे भाई, तो बाहर ये जो स्पेस है, इस स्पेस को हम क्या बोलेंगे? अंदर का स्पेस तो हो गया इनसाइडल स्पेस, ये बाहर का जो स्पेस है इसे हम क्या बोलते हैं? इंटरस्टिशियल स्पेस, है ना, इसे हम क्या बोलेंगे? इंटरस्टिशियल स्पेस, इंटरस्टिशियल स्पेस इसे हम बोल देंगे, है ना। और ये जो इंटरस्टिशियल स्पेस है मेरे दोस्त, यहां जो आपके सेल पाए जाएंगे, इन सेल्स को क्या बोला जाएगा? इंटरस्टिशियल सेल्स इंटरस्टिशियल स्पेस में ही पाए जाएंगे, है ना। तो इन्हें क्या बोलेंगे हम लोग? इंटरस्टिशियल सेल्स। इन्हें प्यार से क्या बोला जाता है? लेडिग सेल्स भी बोला जाता है, लेडिग सेल्स भी बोला जाता है। इस इंटरस्टिशियल स्पेस के अंदर छोटी मोटी आपकी ब्लड वेसल्स भी देखने को मिलेंगी, यानी आपके क्या मिलेंगे? इंटरस्टिशियल सेल्स भी मिलेंगे। इसके अलावा छोटी मोटी ब्लड वेसल्स और कुछ इम्यूनो कॉम्पिटेंट यानी इम्यून सेल्स भी मिल सकते हैं, इम्यूनोलॉजी से रिलेटेड सेल्स भी मिल सकते हैं, इम्यूनो कॉम्पिटेंट सेल्स भी मिल सकते हैं। ये आपका पूरा का पूरा डायग्राम हो जाएगा एक टेस्टिस का। तो एक टेस्टिस के अंदर 250 के आसपास कंपार्टमेंट हैं जिन्हें हम बोलेंगे टेस्टिकुलर लोब्यूल। हर टेस्टिकुलर लोब्यूल के अंदर एक या दो या तीन पाए जाएंगे आपके highly coiled seminiferous tubule. Seminiferous tubule के अंदर दो तरीके के सेल हैं, सर्टोली सेल और स्पर्मेटोगोनिया यानी मेल जर्म सेल, और बाहर की साइड यानी इंटरस्टिशियल स्पेस में एक तरीके का सेल है मेजर, जिसको हम पढ़ते हैं which is called as Leydig cell. ये किस काम आता है? लेडिग सेल आपका एंड्रोजन बनाएगा यानी टेस्टोस्टेरोन बनाएगा, राइट। तो मेल जर्म सेल क्या बनाएगा आपका? स्पर्म बनाएगा। और ये लेडिग सेल जो है ये क्या बनाएगा? एंड्रोजन्स बनाएगा, यानी आपका टेस्टोस्टेरोन नाम का हार्मोन बनाएगा, मेल सेक्स हार्मोन आपका बनाएगा। This is the structure of testis. Alright, I hope everything is clear. अब हम देखेंगे एनसीईआरटी में क्या-क्या बताया हुआ है आपके Male Reproductive System के बारे में। तो यहां पर देखो यार क्या हुआ, यहां पर ये आपकी एक टेस्टिस है, है ना। यहां पे आप देखोगे जो टेस्टिस है ये एक कवर में प्रेजेंट है, एक स्किन के कवर में प्रेजेंट है। स्किन के कवर को हमने क्या बोल दिया? स्क्रोटम बोल दिया। स्किन के कवर को हमने स्क्रोटम बोल दिया। अब यहां पर देखो एक टेस्टिस का अगर आप अंदर स्ट्रक्चर देखोगे तो एक टेस्टिस के अंदर आपके लोब्यूल्स बने हुए हैं जिन्हें हम बोलेंगे टेस्टिकुलर लोब्यूल्स, और टेस्टिकुलर लोब्यूल के अंदर ऐसे हाईली कॉइल्ड स्ट्रक्चर बना हुआ है जिसे हम क्या बोलेंगे? सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल। तो ये जो आपके लोब्यूल्स है ये आपके सबसे फर्स्ट पार्ट है टेस्टिस के अंदर टेस्टिकुलर लोब्यूल, और टेस्टिकुलर लोब्यूल के अंदर सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल। अब सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल में स्पर्म बनेगा क्योंकि वहां पर मेल जर्म सेल है, वो सबसे पहले कहां जाएगा? आपका रेटे टेस्टिस में। आपका सबसे पहले कहां जाएगा? रेटे टेस्टिस में। यहां पर आपका रेटे टेस्टिस प्रेजेंट है। फिर ये जो रेटे टेस्टिस है कहां खुलेगा? वासा इफरेंशिया में। ये जो वासा इफरेंशिया है it leaves the testis, ये टेस्टिस की बाउंड्री है, vasa efferentia will leave the testis. तो ये आपका सेकंड पार्ट हो जाएगा vasa efferentia that will leave the testis, ये टेस्टिस से बाहर निकल जाएगा, it will leave the testis. Then यहां पर आपका थर्ड पार्ट आता है कॉल्ड द एपिडिडाइमिस, है ना, जो कि पोस्टीरियर सरफेस पे प्रेजेंट है, पोस्टीरियर सरफेस पे प्रेजेंट है। ये आ गया आपका एपिडिडाइमिस, और एपिडिडाइमिस फिर एक बहुत ही ज्यादा लंबी ट्यूब में जाकर के कनेक्ट हो जाता है जिसे हम कहते हैं वास डेफरेंस। ये वास डेफरेंस इतनी बड़ी होती है, इतनी लंबी होती है कि आपका ये जो लेवल है आपका यूरिनरी ब्लैडर का, इस यूरिनरी ब्लैडर के लेवल के भी ऊपर जाकर के और तब नीचे आती है, यानी it loops over the urinary bladder. इतनी बड़ी होती है आपकी वास डिफरेंस, है ना, it loops over urinary bladder, urinary bladder के भी ऊपर तक ये जाकर के आती है। तो थर्ड पार्ट आपका क्या हुआ? सबसे पहले रेटे टेस्टिस, फिर वासा एफरेंशिया, फिर एपिडिडाइमिस, फिर आपका वास डिफरेंस। अब ये जो वास डिफरेंस है इसकी नलकी और यहां पर आपके सेमिनल वेसाइकल बने हुए हैं दो। सेमिनल वेसाइकल आपके क्या होते हैं? दो होते हैं नंबर में, तो पेयर आपको देखने को मिलता है। इनकी नलकी, ये सेमिनल वेसाइकल की नलकी है, और यहां पर अगर आप ब्लैक कलर से देखो तो ये आपके वास डिफरेंस की नलकी है। ये यहां पर आकर के मर्ज हो जाती हैं और मिक्स हो जाती हैं, और ये मर्ज और मिक्स होने के बाद क्या बनाती हैं? इजैक्युलेटरी डक्ट। हमेशा याद रखना, ये जहां पे मर्ज हुई, इस मर्ज पोजीशन को आप लोग क्या बोलोगे? यहां पे कौन सी डक्ट बनी? यहां पर आपकी डक्ट बनी ejaculatory duct, ejaculatory duct, right. Ejaculatory duct यहां पर आपकी बनी। अब यहां पर देखो नीचे की साइड आपका एक सिंगल ग्लैंड पाया जाता है जिसको हम क्या कहते हैं? प्रोस्टेट ग्लैंड, है ना। ये जो आपका ग्लैंड है इसे हम क्या कहते हैं? प्रोस्टेट ग्लैंड कहते हैं। ये यूजुअली आपका सिंगल होता है नंबर में, यानी एक ही पाया जाता है। और इसके नीचे सबसे छोटे छोटे जो आपके डॉट लाइक स्ट्रक्चर बने हुए हैं, इन डॉट लाइक स्ट्रक्चर्स को हम लोग क्या कहते हैं? बल्बो यूरेथ्रल ग्लैंड कहते हैं, जो कि पेयर में पाए जाते हैं। इनका काम लुब्रिकेशन होता है पीनस का। अब यहां पर ये जो इजैक्युलेटरी डक्ट है ये क्या करेगी? ये जो इजैक्युलेटरी डक्ट है ये इस यूरेथ्रा के थ्रू होते हुए आपकी ये जो ओपनिंग है यूरेथ्रा की, इसे क्या कहा जाता है? यूरेथ्रल मिएटस, इसके थ्रू ओपन हो जाएगी। यूरेथ्रल मिएटस इसके थ्रू ओपन हो जाएगी। ऑलराइट, एंड आपका स्पर्म जो है वो क्या कर देगा? बाहर निकल जाएगा। Your sperm will ejaculate out through this path. तो अगर आप पाथ को देखने की कोशिश करें तो अगर मैं यहां पर पाथ लिखूं तो स्पर्म का पाथ क्या होगा? सबसे पहले आपका सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल जहां पे स्पर्म बना है, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल के बाद आपका रेटे टेस्टिस, रेटे टेस्टिस के बाद आपका वासा इफ्रेंशिया, फिर अगर आप देखोगे हो जाएगा आपका एपिडिडाइमिस, एपिडिडाइमिस के बाद अगर आप देखोगे तो हो जाएगा आपका वास डेफरेंस, और वास डेफरेंस के बाद सेमिनल वेसाइकल के साथ मिलके क्या बनाएगा? इजैक्युलेटरी डक्ट, और इजैक्युलेटरी डक्ट के थ्रू आपका यूरेथ्रा से होते हुए यूरेथ्रल मिएटस के थ्रू ओपन हो जाएगा और बाहर निकल जाएगा। ये आपका पर्टिकुलर सीक्वेंस है या पाथ है आपका किसका? स्पर्म का, कि स्पर्म कहां से कहां पहुंचेगा, और इस पाथ पर सवाल आपका पूछा जाता है इन द NEET एग्जामिनेशन। ये जो यहां पर पीनस आपको दिखाई दे रहा है, इस पीनस के ऊपर स्किन लगी रहती है, एक स्किनी कवर लगा रहता है जिसको क्या कहा जाता है? फोर स्किन, या इसे प्रीप्यूस भी कहा जाता है, इसे प्रीप्यूस भी कहा जाता है। Alright, so this penis is the external genitalia. आपका प्राइमरी सेक्स ऑर्गन है आपके दो टेस्टिस, बीच में आपकी काफी सारी डक्ट है जैसे कि आपका rete testis, epididymis, vasa efferentia, vas deferens, और ग्लैंड है जिनका नाम है bulbourethral gland, prostate gland, seminal vesicle, जिनके सिक्रीशन में काफी सारी चीजें पाई जाती हैं। ऑलराइट, यहां पर अगर आप देखोगे तो इनकी जो सिक्रीशन है दैट्स कॉल्ड एज सीमन, और सीमन में क्या-क्या होता है? स्पर्म भी होते हैं जो कि कहां से आए? सेमिनल वेसाइकल इससे बन के आए, सॉरी सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल से, और इसके बाद होता है सेमिनल प्लाज्मा जिसमें आपका लुब्रिकेटिंग सब्सटेंस भी होता है जो कि लुब्रिकेशन प्रोवाइड करेगा। इसके अलावा यहां पे कैल्शियम भी होता है, आपका फ्रक्टोज भी होता है which is an energy source for sperm, जैसा मैंने आपको बताया था। Certain enzymes are also there. तो ये सारी चीजें आपको ध्यान में रखनी होती है। ऑलराइट, और ये जो इंपॉर्टेंट डक्ट्स हैं सारी की सारी, है ना, ये जो इंपॉर्टेंट डक्ट्स हैं एक्सेसरी डक्ट्स, इनमें क्या होता है? स्पर्म कुछ टाइम के लिए स्टोर किया जाता है, है ना, इनके थ्रू स्पर्म जो है वो एक पैसेज पाता है बाहर निकलने का, है ना, एज वेल एज स्पर्म की मैच्योरेशन भी यहां पर एक हद तक हो सकती है, है ना। तो इसलिए आपके डक्ट्स भी इंपॉर्टेंट है, आपका एक्सटर्नल जेनिटेलिया भी इंपॉर्टेंट है, टेस्टिस भी इंपॉर्टेंट है, ग्लैंड्स भी इंपॉर्टेंट है, everything has their specific role. Alright, अब देखो यहां पर एक और डायग्राम दिया हुआ है एनसीईआरटी में विच इज द सेम, एक आधी कोई चीज हमें देखनी है which we are going to see. हम लोग यहां पर जानते हैं आपका टेस्टिस है, टेस्टिस के ऊपर एक स्किन का कवर है विच इज कॉल्ड स्क्रोटम। ये टेस्टिस जो है इसका अगर आप देखोगे सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल कहां खुलेगा? रेटे टेस्टिस में। रेटे टेस्टिस के बाद क्या आएगा आपका? Vasa efferentia, then epididymis, then आपका सबसे लंबा जो पार्ट है ये क्या आ जाएगा आपका? वास डेफरेंस आ जाएगा। वास डेफरेंस आपका यूरिनरी ब्लैडर के भी ऊपर तक पहुंचेगा एंड यहां पर आपका आ जाएगा। And this is your seminal vesicle. Seminal vesicle की जो डक्ट है वो भी यहां पर आ जाएगी और ये मिलके क्या बना लेंगे? इजैक्युलेटरी डक्ट बना लेंगे, ठीक है। इजैक्युलेटरी डक्ट से स्पर्म आपके यूरेथ्रा के थ्रू होते हुए इस ओपनिंग से, इस यूरेथ्रल मिएटस से बाहर निकल जाएंगे। जो आपका you know यहां पर, अ, मेल का एक्सटर्नल जेनिटेलिया है जिसे हम पीनस कहते हैं, ये पीनस आपका जो सबसे एंटीरियर पार्ट है इसमें क्या रहेगा? बल्ज रहता है, है ना, थोड़ा सा स्वॉलन रहता है। ये जो पार्ट है आपके पीनस का, ये तो आपकी शाफ्ट हो गई पीनस की, और ये जो पार्ट है आपके पीनस का इसे क्या कहा जाता है? ग्लांस पीनस। और यहां पर आपके स्किन का कवर लगा रहता है, है ना, और ये स्किन, स्पेसिफिक स्किन जो कवर करती है आपके ग्लांस पीनस को, इसे हम क्या कहते हैं? प्रीप्यूस कहते हैं, या इसे हम फोर स्किन कह रहे थे। एंड यहां पर ये जो टिश्यू है ये इरेक्टाइल टिश्यू होता है जो कि पीनस को बनाता है। इरेक्टाइल टिश्यू मतलब ऐसा टिश्यू जो कि पीनस को इरेक्ट होने में हेल्प करता है, जिससे कि वो फीमेल के जेनाइटल ट्रैक्ट में जा सके एंड अल्टीमेटली वहां पर इंसेमिनेशन कर सके, यानी स्पर्म्स रिलीज कर सके। तो काफी सारे ऐसे मेल्स होते हैं जिनमें इरेक्टाइल टिश्यू की प्रॉब्लम होती है। This is a disorder called erectile dysfunction, जहां पर मेल का जो पीनस है वो इरेक्ट नहीं हो पाता and that's why he is not able to send sperms inside the female genital tract and ultimately यहां पर काफी सारे स्टेरिलिटी के सिम्टम्स दिखने लग जाते हैं, मेल जो है वो स्टेराइल हो जाता है। बट अगर उसके स्पर्म्स हेल्दी हैं तो स्पर्म्स लेकर के इन विट्रो फर्टिलाइजेशन की जा सकती है, यानी कि आपका टेस्ट ट्यूब बेबी जो है बनाया जा सकता है, राइट। तो ये इरेक्टाइल टिश्यू जो है ये आपको देखने को मिलता है कहां पर? आपके पीनस में, जो कि हेल्प करता है इसे इरेक्ट होने में। That's why it is called as erectile tissue, right. यहां पर अगर आप देखेंगे तो आपको एक डायग्राम देखने को मिल रहा है किसका? सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल का। सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल का अगर आप सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल को देखेंगे तो आपको काफी सारी चीजें दिखाई देंगी, है ना। इसकी लेबलिंग मैं कर देता हूं जिससे आपको ठीक से दिखाई दे। अब ये जो आपका स्पेस है रेड कलर का जो आपको दिखाई दे रहा है, ये जो स्पेस है पिंक कलर का स्पेस है, इसके अंदर तो काफी सारे सेल हैं, लेकिन ये जो आपका रेड कलर का स्पेस है ये क्या है? इंटरस्टिशियल स्पेस है, है ना। ये आपका क्या है? इंटरस्टिशियल स्पेस है।
इंटरस्टिशियल स्पेस में आपको क्या देखने को मिलेंगे? इंटरस्टिशियल सेल देखने को मिलेंगे, जिन्हें हम क्या कह रहे थे? लेडिग सेल्स कह रहे थे। तो ये हमने एक आउटलाइन बना ली है इस पूरे के पूरे डायग्राम की, जिससे कि हम बता सके कि अंदर क्या है और बाहर क्या है। अब जो पिंक कलर का पार्ट है, यहां पर अगर आप देखेंगे, यहां पर आपको दो तरीके के सेल्स दिखाई दे रहे हैं। एक तो ये वाले सेल्स है ना, जो कि स्पर्म प्रोड्यूस करेंगे, तो इन्हें मेल जर्म सेल बोला, या हमने क्या बोला, स्पर्मेटोजोआ। स्पर्मेटोजोआ डिप्लॉइड होते हैं और मेल जर्म सेल ये कहलाते हैं। ये क्या करेंगे आपका आगे चल के मियोसिस करेंगे। ओके, स्पर्मेटोजोआ नहीं, स्पर्मेटोगोनिया, सॉरी, है ना। स्पर्मेटोगोनिया जो है ये आपके क्या होंगे, डिप्लॉइड होंगे। स्पर्मेटोगोनिया को क्या बोलेंगे हम लोग? स्पर्मेटोजोआ तो स्पर्म होता है, स्पर्मेटोगोनिया को हम मेल जर्म सेल बोलेंगे जो कि डिप्लॉइड होते हैं। ये क्या करेंगे आपका मियोसिस शो करेंगे, और मियोसिस शो करने के बाद क्या बना लेंगे आपके स्पर्मेटोजोआ, जिन्हें हम प्यार से क्या कहते हैं, हैप्लॉइड स्पर्म्स कहते हैं। तो ये आपको स्पर्मेटोजोआ भी यहां पर देखने को मिले। स्पर्मेटोगोनिया के अलावा जो नरिशिंग सेल्स थे वो कौन से थे आपके, सर्टोली सेल। तो यहां पर और सेल्स भी पाए जाते हैं जिन्हें क्या कहा जाता है, आपके सर्टोली सेल्स कहा जाता है, है ना। तो ये क्या हो जाएंगे आपके सर्टोली सेल्स, जिनको हम नर्व सेल्स भी कह रहे थे, जो कि नरिशमेंट का काम कर रहे थे, जो कि नरिशमेंट का काम कर रहे थे, है ना। स्पर्मेटोगोनिया कौन सा है, ठीक से मार्क कर देते हैं। स्पर्मेटोगोनिया आपका ऊपर वाला है और नीचे वाला आपका स्पर्मेटोजोआ है, जो कि मोटाइल स्पर्म्स आपको दिखाई दे रहे हैं। अब ये जो स्पेस है इट्स कॉल्ड इंटरस्टिशियल स्पेस, है ना। इंटरस्टिशियल स्पेस के अंदर जो सेल पाए जाएंगे इन्हें हम क्या बोलेंगे, इंटरस्टिशियल सेल्स। और इंटरस्टिशियल सेल्स जो है मेरे दोस्त, ये आपके क्या कहलाते हैं, लेडिग सेल्स भी कहलाते हैं। और ये जो लेडिग सेल्स है क्या बनाएंगे आपके, androgens बनाएंगे, यानी testoterone नाम का हार्मोन बनाएंगे, जो कि मेल के सेक्सुअल कैरेक्टर्स को इंपैक्ट करता है। अब बात करते हैं कुछ पीवाईक्यू क्वेश्चंस की जो कि इस टॉपिक से आए हुए हैं। Select the correct sequence of transport of sperm in male reproductive system. हाथों से लिखकर देख लेते हैं कि भाई क्या होता है। सबसे पहले आपका टेस्टिस जो है उसमें कहां बनेंगे आपके sperms, seminiferous tubule, seminiferous tubule. Seminiferous tubule से पहली चीज जहां पर स्पर्म जाएंगे क्या है आपका, रेटे टेस्टिस, यानी टेस्टिस से बाहर निकलते ही रेटे टेस्टिस, ऐसे याद कर लो, है ना। रेटे टेस्टिस के बाद वासा इफरेंशिया, वासा इफरेंशिया, वासा इफरेंशिया के बाद देखोगे तो आपका क्या हो जाएगा, एपिडिडाइमिस।
एपिडिडाइमिस के बाद देखोगे तो क्या हो जाएगा, वास डेफरेंस, वास डेफरेंस। और वास डेफरेंस के बाद देखोगे आपका क्या हो जाएगा, ये वास डेफरेंस सेमिनल वेसाइकल की डक्ट के साथ मिलकर क्या बना लेगा, इजैक्युलेटरी डक्ट, इजैक्युलेटरी डक्ट। और इजैक्युलेटरी डक्ट यूरेथ्रा में चला जाएगा और यूरेथ्रा की जो ओपनिंग है इसे हम यूरेथ्रल मिएटस कहते हैं, जिसके थ्रू आपका स्पर्म बाहर निकल जाएगा। ये आपकी बात होती है, इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। This is your path of sperm. अब देख लो कहां ये आपका मैच कर रहा है। सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल है सबसे पहले, फिर आपका रेटे टेस्टिस है, फिर वासा एफरेंशिया है, एपिडिडाइमिस है, वास डेफरेंस है, इजैक्युलेटरी डक्ट है, यूरेथ्रा है, यूरेथ्रल मिएटस है। सी एकदम करेक्ट है, ये आपका पाथ हो जाएगा। अगला क्वेश्चन भी देखो सेम आया हुआ है। सबसे पहले क्या है, रेटे टेस्टिस होना चाहिए, तीनों में रेटे टेस्टिस है तो ये वाला एलिमिनेट हो गया। इसके बाद एफरेंट डक्ट्यूलस यानी आपका वासा इफरेंशिया है ना, तो एपिडिडाइमिस बाद में आएगा वासा इफरेंशिया के, वास डेफरेंस तो बाद में ही आता है, तो ए आपका करेक्ट हो जाएगा। पहले वासा इफरेंशिया, फिर एपिडिडाइमिस, फिर वास डेफरेंस, एकदम करेक्ट है, ये आपका हो जाएगा option A. The shared terminal duct of reproductive and urinary system, यानी यूरिन और रिप्रोडक्टिव सिस्टम के स्पर्म आखिरी किस डक्ट में साथ होते हैं, यूरेथ्रा, यूरेटर, वास डेफरेंस या वासा इफरेंशिया। अब यूरिन जो है वो किससे जाएगा आपका, यूरेथ्रा से होके जाएगा। यूरेथ्रा से स्पर्म भी आ रहा था और यूरिन भी आ रहा था, यूरिन भी आपका यूरेथ्रल मिएटस से निकलता है और स्पर्म भी यूरेथ्रल मिएटस से निकलता है। तो urethra is the common tube, urethral meatus is the common pore. अगर कोई कॉमन पोर पूछ ले तो यूरेथ्रल मिएटस कर दीजिएगा। The Leydig cells as found in human body are secretory source of, Leydig cell क्या बनाते हैं आपका, androgens या testosterone बनाते हैं, मेल सेक्स हार्मोन बनाते हैं। If for some reason vasa efferentia in human reproductive system gets blocked, the gametes will not be transported from. Vasa efferentia किस किस के बीच में कनेक्शन प्रोवाइड कर रहा था? अगर आप देखो तो आपका यहां पर हमने लिखा भी हुआ है वासा इफरेंशिया अगर आपका बीच में हैम्पर हो गया तो किस किस के बीच में ये कनेक्शन प्रोवाइड कर रहा था, रेटे टेस्टिस और एपिडिडाइमिस के, है ना। तो देख लेते हैं अगर ऐसा कोई ऑप्शन है तो, है ना, टेस्टिस एंड एपिडिडाइमिस के बीच में पाया जा रहा था, ये भी ठीक है। एपिडिडाइमिस और वास डेफरेंस दोनों ही वासा डिफरेंशिया के, इफरेंशिया के सॉरी बाद में पाए जाते हैं। ओवरी जो है फीमेल की बात आ गई, वजाइना फीमेल की बात आ गई, ये तो बात ही खत्म हो गई। तो testis and epididymis are the correct answers. The testis in human is situated outside the abdominal cavity in a pouch called scrotum. क्यों? जिससे टेम्परेचर आपका नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर से दो से ढाई डिग्री सेल्सियस कम रह पाए, maintaining the scrotal temperature lower than the internal body temperature. एकदम सही बात है।
Escaping any possible compression by visceral organs, अंदर कंप्रेशन हो रही थी, भीड़ भड़क्का था तब बाहर निकल गए, एकदम गलत रीजन है। Providing more space for the growth of epididymis, wrong reason. Providing a secondary sexual feature for exhibiting the male sex, that is totally wrong. External genitalia जो काम करता है उसके लिए जेनिटेलिया तो बाहर था ही, पीनस तो बाहर था ही। स्क्रोटम में testis आने की क्या वजह थी? लोअर टेम्परेचर। तो ये बात आपकी करेक्ट हो जाएगी, ये बात आपकी करेक्ट हो जाएगी। Alright, these were some PYQs which are solved by us. Male reproductive system यहां पर खत्म होता है। अगर आप पेड बैच में एनरोल होना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में हमारी वेबसाइट का लिंक है courses dot brilix dot I O, उसके ऊपर जाइए, एनरोल कीजिए किसी भी कोर्स के अंदर of physics, chemistry, biology as well as our test series, और वहां पर आपको और भी मल्टीपल कोर्सेज मिलेंगे। और एक बर्थडे केक के प्राइस में 1000 से 1500 की रेंज में आपको पूरा सब्जेक्ट पूरी साल के लिए along with test series, chapter wise and full length mock test सब कुछ आपको अवेलेबल होगा। Please make sure to get yourself enrolled. और आज का आपका होमवर्क ये है कि जो मैंने आपको पढ़ाया है इसके नोट्स बना करके आप पीडीएफ बनाकर अपलोड करेंगे brilix ऐप पे, जो दुनिया का सबसे पहला स्टूडेंट कनेक्टिंग ऐप है। जा करके जुड़ जाइए और वहां पर मुझे फॉलो भी कर लीजिए, मैं खुद आपके नोट्स को चेक और रिव्यू करूंगा। और टेलीग्राम पे इस चैप्टर के नोट्स के लिए मुझे ज्वाइन कर लीजिएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। Instagram पर भी चाहें तो फॉलो कर सकते हैं, जुड़ सकते हैं, हर जगह जुड़ जाइए, मैं तो यही कहूंगा। Thank you so much, bye bye, take care. मिलते हैं अगले सेशन में जहां पर हम लोग डिस्कस करेंगे about the female reproductive system. तो सैटरडे को भी आपकी क्लास होगी, रक्षाबंधन पे हमने ऑफ रखा था, सैटरडे को भी आपकी क्लासेस होंगी जहां पर हम लोग एक इलेवेंथ का और एक ट्वेल्थ का टॉपिक जो है कंप्लीट कर रहे होंगे। तो please make sure to watch it up. Alright, thank you so much, bye bye, take care, lots of love, जय हिंद। मिलता हूं अगले सेशन में।